हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल grow with prashant में। और आज मैं आपको बता रहा हूं कि tally prime में हम कैसे किसी सीए को या अकाउंटेंट को या किसी को आपको अपना डाटा मेल करना है वो हम कैसे कर सकते हैं। तो पूरा मैं प्रोसेस को बताता हूं, क्योंकि Tally ERP 9 में प्रोसेस अलग था ये करने का और इसमें अलग है, क्योंकि इसमें कुछ शॉर्टकट बदल गए हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पर डाटा पर क्लिक करना है या फिर आपको ऑल्ट के साथ वाई प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ देखिए ये ऑप्शन आ जाएंगे, इसमें एक मिलता है आपको डाटा पाथ। पहले तो हमें ये देखना होगा कि हमारी tally prime कहाँ से ऑपरेट हो रही है, कहाँ पर हमारी जो फाइल है वो सेव हो रही है। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखिए कंपनी टा-, कंपनी डाटा पाथ आ रहा है, C user public tally prime data. ठीक है, तो इस लोकेशन पर अगर हम जाएंगे तो वहाँ हमारी सारी कंपनी शो हो जाएंगी जो जो हमने इसमें बना रखी होंगी। तो चलिए देख लेते हैं कि इस लोकेशन पर क्या वो फाइल्स वहाँ पर मौजूद हैं या नहीं है। तो इसके लिए मैं अपनी ड्राइव में चलता हूँ। यूज़र में जाए, यूज़र में गए, यूज़र में जाने के बाद पब्लिक, पब्लिक में जाने के बाद tally prime, tally prime के अंदर आपको मिल जाएगा डाटा। ठीक है, अब इसमें आपको यहाँ पर इस तरीके की फ़ाइल मिल जाएंगी। ठीक है, अब आपको ये नहीं पता चलेगा ये वाली कंपनी कौन सी है और ये वाली कंपनी कौन सी है। तो इसका मैं आपको solution बताता हूँ कि कैसे आप पता करेंगे कि बहुत सारी आपकी कंपनी का डाटा पड़ा हुआ है और उसमें से किसी स्पेसिफिक आपको कंपनी का डाटा भेजना है मेल पर, तो आप कैसे भेज सकते हैं। तो इसके लिए देखिए tally prime में आना है और अब आपको आना है, करना है alt F three. Alt F three करेंगे तो यहाँ पर देखिए कंपनी का डाटा आ जाएगा आपका। अब जो आपकी कंपनी का नाम है उसका आपको कोड शो हो जाएगा। अब इसमें जो कोड होता है दस हज़ार से शुरू होता है, फिर उसकी सीरीज़ बनती रहती है। तो आपको जो भी अपना बैकअप करना है उसका आप यहाँ नंबर नोट कर लीजिए। ठीक है, अब जैसे मुझको ये A B C private limited है उसका दस हज़ार कोड का नंबर है। ठीक है, तो मैंने इसको ध्यान कर लिया है। अब हम चलते हैं अपनी उस लोकेशन पर सी में। इसके लिए आपको अपनी टैली को पहले बंद करना पड़ेगा। और ये देखिए हमारे दस हज़ार वाली हमारी जो कंपनी थी उसका हमें मेल पर भेजना है डाटा। तो अब हम इस पर क्या करेंगे, राइट क्लिक करके और इसको ऐड टू आर्चिव करेंगे। अब हो सकता है आपके सिस्टम में ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा हो, क्योंकि एक सॉफ्टवेयर होता है विनरार, वो आपको डाउनलोड करना होगा तब ये आपका आ जाएगा। तो इससे क्या होता है, जिप फाइल इसमें रार फाइल बन जाती है। तो इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर ऑप्शन आएगा और यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद ये आपकी रार फाइल बन जाएगी। इसका ये बेनिफिट है कि ये ईजिली आपकी अटैच हो जाती है और मेल पर आराम से इसको भेज सकते हो, ठीक है। और अगर आप ये फोल्डर खोलेंगे तो इसमें देखिए इतनी सारी ऑप्शन आ रहे हैं और ये सारा डाटा होता है टैली का, बट ये डायरेक्ट ओपन नहीं होता है। तो हम वन बाई वन कैसे भेजेंगे मेल पे, तो इसलिए हमें ये जो रार फाइल बनानी पड़ती है, ठीक है। आप विनजिप सॉफ्टवेयर है उससे बना सकते हैं या फिर आप विनरार सॉफ्टवेयर है उससे ही बना सकते हैं। अब जो ये डाटा है आप इसको pendrive में कॉपी कर सकते हैं या फिर मेल पर भेज सकते हैं, ठीक है। और दूसरे सिस्टम में आप उसको पेस्ट कर सकते हैं या फिर बाई मेल पे भेज सकते हैं, तो वो वहाँ से डाउनलोड करके जो भी आपके सीए हैं या फिर अकाउंटेंट हैं या फिर किसी पर्सन को आपको भेजना है, वो ईज़िली आप उसको पेस्ट करके अपने ड्राइव में और आपका डाटा एक्सेस कर सकते हैं। तो ये थी इन्फॉर्मेशन, आई होप आपको पसंद आया होगा और आगे और भी टॉपिक पे आपको ऐसी नॉलेज मिलती रहेंगी और कुछ टाइम बाद आपको शॉर्टकट्स भी मैं इसमें प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टॉप करते हैं। Thanks for watching और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।